हेलो बच्चों, कैसे आप, क्या हालचाल आपके? एग्जाम मेरे बच्चे पास आ चुका है, लगभग तीन महीने का समय हमारे पास बचा हुआ है। आप में से कई सारे बच्चे कोर्स ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं, कई सारे कंप्लीट कर चुके हैं, कई सारे फिफ्टी, सिक्सटी, फोर्टी परसेंट पे, कई बदमाश बच्चे अभी शुरुआत कर रहे हैं आज कि मैं कंप्लीट कर लूँगा। लेकिन एक चीज़ तो पक्का है कि आप में से हर एक बच्चा जो भी सीएमए इंटर ग्रुप वन में है और चाहे वो किसी भी स्टेज में है, उसका एक ही लक्ष्य है, इस बार जून 2024 अटेम्प्ट में अपने सीएमए इंटर ग्रुप वन को क्वालिफाई करना। मेरे प्यारे बच्चों, बिलीव कीजिए, मैं आपका संतोष सर आपके साथ हमेशा रहना चाहता हूं और आपके इस तैयारी को दी बेस्ट करने के लिए आज मैं लेकर आया हूं अपना टेस्ट प्लानर, टेस्ट सीरीज। मैं आपको दिखाऊं, ये ये वो आपका प्लानर है मेरे बच्चे, जिसको मैं डिटेल में आज आपसे शेयर करना चाहता हूं। बहुत ध्यान से इस बात को आप समझ लेंगे, बहुत ध्यान से एक एक चीज को मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। ये हमारा टेस्ट प्लानर आपके लिए रहा फाइनेंशियल अकाउंटिंग का। ये टेस्ट कैसे होंगे, आप कैसे कर पाएंगे, आंसर आप कैसे चेक कर पाएंगे, उन सबको आगे के ये वीडियो में मैं आपको पाँच मिनट के अंदर में इसको बताऊंगा। आप ये जो प्लानर है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसको आपका अपलोड कर दूंगा, आप उसको ज़रूर डाउनलोड करके अपने पास रखेंगे और आप अपनी तैयारी को उसी के मुताबिक करेंगे मेरे बच्चे। ये जो मैंने आपका टेस्ट जो बनाए हैं, ये जो टेस्ट हमने रेडी किए हैं, मेरी बुक, ये जो मेरी बुक है ना सीएमए इंटर ग्रुप वन की, मेरे बुक में जो बच्चे इन, जिस इंडेक्स में मैंने चैप्टर्स यहाँ पे रखा हुआ है, एग्जैक्टली उसी सीक्वेंस में मैंने टेस्ट को यहाँ पे रेडी किया है। आप में से हर एक बच्चा जरूर टेस्ट अटेम्प्ट करें। ये टेस्ट सीरीज सबके लिए मैंने फ्री किया है, चाहे आप मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप चैनल पे मेरे बच्चे रह के आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, कहीं और से स्टडी कर रहे हैं, सबके लिए ये आपका फ्री मैंने किया है। इस टेस्ट प्लान को एक्सप्लेन करने के पहले मैं एक छोटी सी बात आपको और बता दूं मेरे बच्चे, हमने कोई भी टेस्ट ना ऐसे ही नहीं बना दिया, कहीं से क्वेश्चन को कॉपी पेस्ट नहीं कर दिया। हमने एग्जैक्टली जो आपका जून 2024 अटेम्प्ट का जो एग्जाम होने वाला है, उसमें जो क्वेश्चन का जो पैटर्न होगा ना, एग्जैक्टली सेम पैटर्न पे हमने क्वेश्चंस को यहाँ पर रखा हुआ है। हो सकता है कि जब आप एग्जाम देने जाएं तो कई सारे क्वेश्चन हमारे टेस्ट जो आपके कंडक्ट किए जाएंगे ना, उसमें से ही आपको वो दिख जाए। आइए ना मैं आपको बताऊं, ये आपका टेस्ट का मेरा पूरा प्लानिंग, ध्यान दीजिए। टेस्ट मेरे बच्चे शुरुआत हो रही है आपकी नाइन्थ मार्च से। नाइन्थ मार्च से हम शुरू कर रहे हैं। नाइन्थ मार्च से लेकर स्टार्ट होगा और फर्स्ट जून को टेस्ट मेरा एंड होगा। यानी कि ये जो टाइम पीरियड है इसमें टोटल थर्टीन आपके पास वीक आ रहे हैं, थर्टीन वीक्स।
इस 13 वीक में मेरे बच्चे 10 आपके पास जो चैप्टर टेस्ट होंगे ना वो चैप्टर वाइज होंगे। हमने वो कॉम्बिनेशन रेडी किया, जैसे कि आप देख सकते हैं नाइन्थ मार्च को जो आपका टेस्ट होगा वो BRS and bills of exchange का टेस्ट आपके 100 मार्क्स के बनेंगे। हर एक टेस्ट आपका, चाहे वो चैप्टर वाइज हो और चाहे वो कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट आपका हो। कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट आपका 10 चैप्टर वाइज है, 3 हमारा कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम के आते आते। तो मेरे बच्चे यहाँ पे क्या होगा, नाइन्थ मार्च को आपका BRS plus bills of exchange, sixteenth March को जो टेस्ट होगा ज्वाइंट वेंचर प्लस कंसाइनमेंट का, उसी तरीके से ट्वेंटी थर्ड मार्च को डेप्रिसिएशन फॉर रेक्टिफिकेशन का। मैंने एग्जैक्टली ये टेस्ट उसी पैटर्न में बनाया हुआ है जिस तरीके से मेरे बुक में इंडेक्स है। मैं मैं जानता हूं कि आप में से सभी बच्चे लगभग इसी पैटर्न में आप स्टडी कर रहे हैं। जो मैंने इंडेक्स रेडी भी किया है ना वो इस तरीके से, ताकि एक चैप्टर के बाद दूसरे चैप्टर में आपको परेशानी ना हो। तो बहुत अच्छी तरीके से आपने स्टडी किया हुआ है और एग्जैक्टली सेम तरीके से मेरे बच्चे टेस्ट यहाँ पे आएगा। आप देख सकते हैं जो टेंथ आपका टेस्ट है वो आपका एलेवेंथ मई को खत्म होगा चैप्टर वाइज वाला, और उसके बाद फिर आपका एटीन्थ मई, ट्वेंटी फिफ्थ मई एंड फर्स्ट जून को ये तीन जो टेस्ट आपके होंगे वो कॉम्प्रिहेंसिव है, यानी कि सारे चैप्टर्स को मिला के एग्जैक्टली एग्जाम का पैटर्न आपका। भरसक हो सकता है मेरे बच्चे, चांसेज है कि क्वेश्चन आपको यहीं से दिख जाए, क्योंकि जो क्वेश्चन बना रहा हूं ना वो बिल्कुल आपके एग्जाम के पैटर्न पे। आपके 15 एमसीक्यू होंगे 2 मार्क्स वाले 30 मार्क्स के, और बाकी जो 70 मार्क्स का पेपर होगा वो सब्जेक्टिव होगा, उसमें थ्योरी प्रैक्टिकल का कॉम्बिनेशन होगा, average question, typical question, tricky question, जो भी एग्जामिनर बना सकता है उन सबको हमने इनबिल्ट करके पेपर आपके लिए रेडी किया है, हमारे सिर्फ और सिर्फ सीएमए इंटर ग्रुप 1 के बच्चों को यहाँ पे ध्यान में रखते हुए। तो ये आप अगर आप इन सारे टेस्ट को अटेम्प्ट कर जाते हैं, पीछे मैंने एक आपसे शेयर किया था स्ट्रेटजी, जो बच्चा आज से पढ़ाई स्टार्ट करेगा वो भी बड़े आराम से अपना कोर्स कंप्लीट कर सकता है। उन सबको ध्यान में रखते हुए टेस्ट को बनाया है मेरे बच्चे, ताकि आप आराम से उसको जज करेंगे। ये टेस्ट कब और कैसे शेयर होगा, आइए एक बार उसके बारे में आपको बता दूं। बहुत ध्यान से बात सुनना, क्योंकि अगर यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन हुआ ना तो बाद में आप फोन करना शुरू करते हैं, जो कि अननेसेसरी आपका टाइम वेस्ट होता है। सुनेंगे ध्यान से, हम लोग स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करने वाले हैं। ये सारा टेस्ट मेरे बच्चे फ्री है फॉर ऑल सीएमए स्टूडेंट्स। अभी ग्रुप 1 की बात कर रहा हूँ, अगले वीडियो में ग्रुप 2 की बात करूंगा, फिर फाइनल की बात करूंगा, और अभी हम अकाउंट्स की बात कर रहे हैं, अब टैक्स की बात होगी, फिर कॉस्टिंग, फिर लॉस, सबके टेस्ट जो आपके होंगे ना वो एग्जाम के पैटर्न पे और इसी मोड में होगा, और कंप्लीटली आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हम इसको अनाउंस कर रहे हैं। ये टेस्ट होगा मेरे बच्चे नाइन्थ मार्च से शुरू हो रहा है, ध्यान से सुनेंगे आप। एवरी सैटरडे, सैटरडे मैंने जानबूझ के टेस्ट पेपर को यहाँ रखा, क्योंकि जो स्ट्रेटजी आप फॉलो करते हैं उसमें संडे आपका रिवीजन डेट होता है, तो रिवीजन के दिन ही आप अपना टेस्ट पेपर कंडक्ट करें या सैटरडे को रात को करें, आपकी मर्जी है। एवरी सैटरडे एट 12 PM, यानी कि दोपहर के 2 बजे मेरे बच्चे मेरा टेस्ट पेपर आपका अपलोड हो जाएगा www.coceducation डॉट कॉम मेरे जो ऑफिशियल हमारा वेबसाइट है वहां पे क्या होगा, अपलोड हो जाएगा। लेकिन ध्यान देना, सैटरडे को टेस्ट पेपर अपलोड होगा। आपके पास Saturday and Sunday serious mode में आके, बिल्कुल एग्जाम के माहौल में आके उस पेपर को गिवन टाइम पीरियड के अंदर में सॉल्व करने के लिए आपके पास टाइम होगा। और हम लोग क्या करेंगे, एवरी मंडे, सैटरडे के बाद संडे गए, फिर मंडे, मंडे को ठीक 12 पीएम हम लोग क्या करेंगे, सजेस्टेड आंसर उसका हम लोग अपलोड करेंगे, जिससे आप अपने आंसर को मैच कर सकते हो। आप देख सकते हो कि एक्चुअली आपने जो किया उसमें कितने मार्क्स आपको मिल रहे हैं। सेल्फ एनालिसिस करना होगा मेरे बच्चे। तो आपका सैटरडे को टेस्ट पेपर अपलोड करूंगा और आपका मंडे को 12 पीएम सेम टाइम पे आपका suggested answer will be uploaded. लेकिन ध्यान देना होगा, मंडे के बाद ट्यूसडे के बाद फिर वेडनेसडे आया। हम एवरी वेडनेसडे अगेन 12 पीएम पे जो टेस्ट पेपर और सजेस्टेड हम लोगों ने अपलोड किया था उसको हम रिमूव कर देंगे, यानी कि वो हमारे साइट पे नहीं रहेगा। सर ऐसा क्यों? इसलिए क्योंकि साइट पे बहुत ज़्यादा कंटेंट डालने से मेरे बच्चे साइट स्लो हो जाती है। तो आप डिसिप्लिन वे में आप उसको क्या करेंगे, अपना अटेम्प्ट कीजिए, और लगता है कि नहीं जी मैं उसको बाद में अटेम्प्ट करूंगा तो पेपर को डाउनलोड करके अपने पास रख लेंगे, ठीक है ना। वो डाउनलोड का हम लोग वहां पे आपको ऑप्शन दिए हुए हैं। तो टेस्ट पेपर हम रिमूव कर देंगे, फिर अगले सैटरडे को सेम साइकिल स्टार्ट होगा, फिर आपका टेस्ट पेपर 2, फिर उसका मंडे को सजेस्टेड, फिर वेडनेसडे को रिमूवेबल आपका, और इस तरीके से हम चलते चले जाएंगे ना। कई सारे बच्चे परेशान होते हैं कि सर ये टेस्ट पेपर का जो डाउनलोड करने का इस सब का प्रोसेस क्या होगा। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनेंगे मेरे बच्चे। जब आप विजिट करोगे ना, प्रोसेस बता रहा हूं, विजिट करेंगे हमारे C O C education dot com site के ऊपर में, है ना, तो वहां पे आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा। जो बच्चे पहले से रजिस्टर्ड है उनको दोबारा लॉगिन नहीं करना होगा, लेकिन जो बच्चे नए हैं उनको वहां पे लॉगिन करना होगा। लॉगिन करते ही आपका वहां पे देखोगे कि एक टेस्ट पेपर ऑप्शन वहां पे क्लिक हो जाएगा, मतलब कि टेस्ट पेपर आपको दिखना शुरू हो जाएगा। उस टेस्ट पेपर को जब क्लिक करोगे, सीएमए एंड सीए दो, क्योंकि दो कोर्सेज हमारा COC Education लेके चलता है, वो वहां पे दिखेगा। जब आप सीएमए को क्लिक करोगे तो उसमें आपको सीएमए इंटर 1, सीएमए इंटर 2 आपको दिखना शुरू हो जाएगा। तो आपको फिर क्या करना, सीएमए इंटर 1 पे क्लिक करना है। जब सीएमए इंटर 1 पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा financial accounting, law, tax and costing के पेपर। उसमें से क्योंकि मैं बात कर रहा हूं फाइनेंशियल अकाउंटिंग का, तो आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग पे क्लिक करेंगे और आपको जो नेम ऑफ चैप्टर वहां पर जो डिस्प्ले होगा ना, टेस्ट जो हमने प्लानर दिया उसके मुताबिक, आप क्या करेंगे जी, वहां पे बस ध्यान देना मेरे बच्चे, नेम ऑफ चैप्टर पे अगर क्लिक करोगे ना तो इंस्ट्रक्शंस खुल जाएंगे।
और इंस्ट्रक्शन कुछ भी नहीं है, उस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आपको क्या करना है, नेम ऑफ चैप्टर के ठीक उसी में नीचे में व्यू रिजल्ट आपको एक बटन वहां पे दिख रहा होगा। नेम ऑफ चैप्टर में उसी उसी आपका आपका फोल्डर पे आप देखोगे कि व्यू रिजल्ट आपको वहां पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है, व्यू रिजल्ट पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे ना तो क्वेश्चन पेपर आपको दिखना शुरू हो जाएगा। कब? सैटरडे 12 PM पे वहां पे क्वेश्चन पेपर दिखना शुरू हो जाएगा। और मेरे बच्चे मंडे को ना, मंडे को क्या होगा, क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट दोनों दिखना शुरू हो जाएगा। जब आप वहां पे व्यू रिजल्ट कॉलम पे क्लिक करेंगे तो क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट दोनों वहां पे दिखेंगे। क्वेश्चन पेपर कब दिखना शुरू हो जाएगा? सैटरडे को, और मंडे को फिर आपका रिजल्ट भी वहां पर दिखना शुरू हो जाएगा, मतलब आंसर शीट दिखना शुरू हो जाएगा। वेडनेसडे को सब हट जाएंगे आपका, ठीक है ना। तो ये प्रोसेस आपको फॉलो करना है, इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे आप। पैटर्न ऑफ टेस्ट पेपर क्या होगा जी, 100 मार्क्स होगा सारे पेपर, 100 मार्क्स के सारे पेपर आपके होंगे इंटर लेवल के। 15 क्वेश्चन एमसीक्यू होगा, 2 मार्क्स ईच, और रिमेनिंग सब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे जिसमें कि थ्योरी प्रैक्टिकल का जबरदस्त combination, average question, simple question, tricky question, typical question का जबरदस्त कॉम्बिनेशन जो हमारा सीएमए हमेशा हमसे पूछता है, और वो सारे दाव जो एग्जामिनर एग्जाम में खेल सकता है अपने क्वेश्चन पेपर को पुट करके, उन सारे दावों की पहले से हम तैयारी करेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, बिलीव कीजिए ये सारे काम सिर्फ और सिर्फ आपको दी बेस्ट बनाने के लिए सीओसी कर रहा है। आपके संतोष सर आपको दिन भर दिन रात आपके बारे में सोचते हैं कि मेरा बच्चा आगे बढ़े, मेरा बच्चा आगे बढ़े, मेरा बच्चा रैंक लेकर आए, मेरा बच्चा एग्जाम्पशन लेकर आए, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा और सिर्फ मेरा बच्चा। आपकी बात कर रहा हूं बदमाश, आपकी बात कर रहा हूं। तो आपकी तैयारी इस बार दी बेस्ट होगी। बाकी बच्चे पास करें या ना करें, बाकी बच्चे एग्जाम्पशन लाए या ना लाए, आप जरूर लाओगे, इस बात को हम इंश्योर करते हैं। अभी भी समय है मेरे बच्चे, अभी भी समय है, तरीके से पढ़ाई कीजिए, टेस्ट अटेम्प्ट कीजिए। ये टेस्ट भी जो होंगे टेस्ट के माहौल में दीजिए, ताकि उससे क्या होगा ना कि आप जब एग्जाम देने जाएंगे तो उसके पहले 13 पेपर्स की ऑलरेडी आप एग्जाम दे चुके हैं, फोर्टीन्थ वाला देना होगा जो कि एक नॉर्मल रूटीन का काम आपके लिए बन जाएगा। और मैं सच्चाई बता रहा हूं, कई सारे क्वेश्चन आपको इस टेस्ट पेपर से ही दिखने शुरू हो जाएंगे, सच बोल रहा हूं। तो बी रेडी नाउ. कब से टेस्ट शुरू कर रहे हैं आप, शायद भूल तो नहीं गए। हम लोग टेस्ट शुरू कर रहे हैं मेरे बच्चे आपका नाइन्थ ऑफ मार्च से, और ये रहा आपका प्लानर। ये प्लानर को मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैं आपका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एग्जैक्टली सेम पैटर्न पे हम चलेंगे और बिल्कुल डेट वाइज चलेंगे, ना हम डिले होंगे ना आप डिले होंगे बच्चे। चैनल पे बने रहिए, जल्द ही ये जो प्लानर मैं अकाउंट्स का लेकर आया, बाकी फैकल्टीज भी लेकर आएंगे। आप सबके लिए दी बेस्ट मैराथन, The best one shot revision लेकर अभी चैनल पे हम लोग आने वाले हैं, पूरे सीओसी की फैकल्टीज फॉर डिफरेंट लेवल, आपका फाउंडेशन हो, इंटर वन हो, इंटर टू हो, फाइनल हमारा हो, सबके लिए मेरे बच्चे आप सबको ऑल द बेस्ट। जल्दी ऐसा ही प्लानर टेस्ट सीरीज का कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड सीएफआर वाले बच्चों के लिए भी चैनल पर लेके आने वाला हूँ। All the best. वीडियो को जरूर लाइक करेंगे, दोस्तों को भी कहेंगे कि संतोष सर ने जो टेस्ट पेपर यहाँ पे अपलोड किया उसको देखो, उसको सॉल्व करो, अगर सचमुच में सीएमए इंटर क्वालिफाई करना चाहते हैं तो, अदरवाइज फिर तो कोई बात ही नहीं है। ऑल द बेस्ट बच्चे, थैंक यू, थैंक यू जी।